यादिगार पलो का मनमोहक साक्षी, नव यूगल की नई और पहली चोईस, बेस्ट वेन्यू फोर एवरी ओकेज़, डेस्टिमेशन वडिंग, एलिगेंट डिजाइन एंड एक्स्प्रेसर डेकॉर, एक्सपिरियंस विद लग्जरी, लाफ लोरा, गड़ रोड, मेरत यूपी के डिप्टे चेप मिनिस्टर केशो परसाद मौरे ने मेरत पहुँचकर कॉंग्रेस के नेशनल हेराड मामले में ब्रिश्चचार पर खुल कर लंबी चर्चा की, उन्होंने कहा कि जमानत पर बहार कॉंग्रेस अध्यत सोनिया गांधी वे राहुल गांधी को एडी क के सामने अपनी बात रखनी चाहिए, ब्रिश्चचार के लग रहे आरोपों पर जवाब देना चाहिए, दरसल देश यह चाहता है कि देश ब्रिश्चचार से मुक्त हो और इसके लिए काऊंगे इस मुक्त होना बेहर जरूरी है, वहीं राजिय मंत्री वे विधायक दिने यूपी के उप मुक्खे मंत्री केश्व परसाद मौर्य मेरट गंगा नगरे स्थितराज्य मंत्री दिनेश खटी के आवास पर पहुचे थे, फिस सरकिट हाउस में पत्रकार से वारता करते होए उन्होंने यह है आज मेरट की इस पत्रकार वारता में हमारे दोनों अध्यत महाणगर और जिला मेरट के और हमारे साथ में, हमारे प्रदेश सरकार में मंत्री तुरी जिनेश जी अमारे वरिष्ट विधायक तुरी अमित अग्रवाल जी और अन्य साथी यहां पर विराजमान हैं मैं आज आप से चर्चा करने के लिए आया हूं विशेश तोर से नेशनल हिरार्ड मामले में कांग्रेश का जो रष्टाचार को संदच्छन देने वाला चरित रहा है जिससे आजादी के बाद से लेकर के लंबे समय तक कांग्रेश के सासन के समय रष्टाचार के कारण इस भारत को पूरी दुनिया में पुर्था मस्थान पर होना चाहिए था पूरी दुनिया के सामने भारत को कमजोर बनाने का काम पहले भी किया जाता रहा है ग्रश्टाचार करने वालों को संदच्छन देना ग्रश्टाचार करने वालों के खिलाब कारवाई करने से जो जाँच जेंसियां हैं उनको रोकना उनको प्रभावित करना और जब कोई दोस्ट सावित हो जाए तो आपात काल जैसे संकट का सामना भी देश को करना पड़ा था यहाँ मैं एस्मन दिलाते हुए जो नेशनल हिराल्ड मामला है जिसमें पांच हज्जार स्वतनत्रता संग्राम सेनानी एजेल कमपनी जो पंडित जवाहलाल नहरू के समय बनी थी उसके सारे सेरहोल्डर स्वतनत्रता संग्राम सेनानी थी उसमें एक बड़ा घोटाला बड़ा फ्रश्टाचार का आरोप लग थी केस दर्ज हुआ उस केस में स्रीमती सोनिया गांधी जी स्री राहुल गांधी जी दोसी पाए गए उन्होंने नयायले से जमानत करा करके बेल में हैं अभी जेल में नहीं है लेकिन जाज की प्रक्रिया में अभी एडी के माध्यम से जो नोटीस दी गई और नोटीस देने के बाद एडी के सामने पेश हो करके अपना पच्छ रखने की जगह वह भ्रश्टाचार के मामले में कैसे कांग्रेस का कुन्वा बचे कैसे गांधी खांदान में स्रीमती सूनिया गांधी जी जो अर्तमान में अज़्ध के रूप में और स्री राहुल गांधी जी पूर कांग्रेस के अज़्ध के रूप में दोसी हैं और दूसरा आसकर फांडी जी के लिया नाम से था पर चौविस परशेंट उस पर जो नहीं है इस दुनिया में उन पर मुझे कुछ कहना नहीं है लेकिन जैसे चोर के दाढ़ी में तिनका होता आज कांग्रेस की स्किति यही बन गई है कांग्रेस एक घ्रश्टाचार के गंभीर मामले एडी की नोटिस के बाद वा लगातार एक राजनेतिक रूप देने की कोशिज कर रहे है मैं उनको यह कहना चाहता हूँ कि जब 2014 में देश की जनता ने मानी स्री नरेंद मोदी जी के नेतित में जनादेश दिया और मानी मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बनी उन्हों नहीं यह बात कही कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा जिसने भी गरीबों को लूटा है जिसने देश को लूटा है जिसने किसानों को लूटा है जिसने मजदूरों को लूटा है उन लूटोएरों से एक एक पाई वसूल करके फिर उनके ही चरणों में डाल दूंगा लेकिन इन ब्रश्टाचार के केस में फसे हुए लोगों को लगता है कि राजनितिक दबाव बना करके इसे मामलों में बच सकते हैं मैं आज यहाँ पर एक कहावद बहुत दिनों से प्रचलित है कि राजा कहे रात है, रानी कहे रात है यहाँ सुभा सुभा की बात फलब इस कांग्रेश का चरित्म ऐसा हो गया है कि भ्रश्टाचार का अरोब भी है भ्रश्टाचार के मामले में दोसी भी है और दोसी होने के बाद भी या कांग्रेश के लोग इन दोनों नेताओं को बचाने के लिए देज भर में प्रेस भी कर रहे हैं, आप लोगों से बात किये होंगे, ना किये होंगे, तो करेंगे, और फिर दिल्ली में दबाव बनाने का, जांच एजेंसी, देश की एजेंसी है, और किसी तक रश्टा चार किया है, तो जांच होनी चाहिए, और मैंनिस्चित तोर से आज के पन्नों में, सोड़क्षरों में अंकीत, और आजादी के 75 वर्स पूरे होने पर, अमरित महुस्ट वर्स जब हम मना रहे हैं, रश्टाचार के इतना गंभीर केस है, और एसे केस के मामले में, वह बचाव का जो रास्ता और तरीका अपना रहें, मैं निंदा करता पुस्तर प्रदेश की 25 करों जन्ता की ओर से, यह कहना चाहता हूं कि जाट इजिंसियों का कांग्रेश सम्मान करें, कांग्रेश की अध्यच, पूर अध्यच सम्मान करें, एडी का जो नोटिस है, उसका जबाब दें, बताएं कि इस घुटाले में 38-38 का यह सेयर, स्रीमत आज की चिथी में बताया जाता है, कि लगबग 2,000 करोन, इसका इसकी एसेट है, उस 2,000 करोन के घुटाले का एक गंभीर जब आरोप है, तो मैं यह मानता हूं कि इसे मामले में कांग्रेश को जबाब देना चाहिए, और कांग्रेश ने एक यंग इंडिया लिम्टेट के नाम से कंपनी बनाई थी, मैं इसका अभी प्रेश नोट आप लोगों को अलग से मिल जाएगा, डिटेल में यहां अमारे जो मिडिया का काम देखते हैं, उनके माध्य हम से में देने काहूंगा, वो इसे बड़ा बिश्त्रीत है, लेकिन मैं आज जब आप सब के बीच में आया हूँ, तो यहां जरूर यहां कहना आवस्चक हो गया है कि अगर कोई गलत नहीं है, उसे फिर डरना नहीं चाहिए, जिस प्रकार से कांग्रेश के वर्तमान और निवर्तमान अध्यर जरे हुए, उससे अस्पश प्रदीत होता है कि जो आरोप जाज के माध्यम से उज पर निश्चित तोरते जो आरोप हैं, वो सच हैं, अगर आरोप सच नहीं होते तो उनको एडी के सामने पेस होना चाहिए और अपनी बात रखनी चाहिए, और बाकी जो प्रक्रिया उसका सामना करना चाहिए, तेकि नो ने ऐसा ना करने या सावित किया है कि वो प्रश्टाचार का समर्थन करने वाली पार्टी है, ब्रश्टाचार करने वाली पार्टी है, ब्रश्टाचार को संदच्चर देने वाली पार्टी है, इसका जवाब देना पड़ेगा, अब देकि मेरा इतना ही कहना है कि यहाँ जो पूरा मामला हिराड से जुड़ा है, उसमें पहले ही दोनों लोग जमानत पर और जमानत पर होने के बाद अगर एडी की नोटीस उनको प्राप कुई तो एक बार दो बार आदमी को बना करना समझ में आता कोई प्राबलम है लेकिन पेस होने की जगा राजनेतिक दबाव बनाना तो ये रश्टाचार को कांग्रे प्रदेश से मुक्त भारत को बनाने के और आगे बादेश प्रदेश प्रदेश जो पत्थरबाज है उनको यासपशत तवर से समझ लेना चाहिए कि अब उत्तर प्रदेश में अगर दंगा करेंगे तो उनका संबच्छन करने के लिए कि अकले से आदो जी ट्वीट जरू प्त्थरबाज की लेकिन मुझे यहां बाद जरूर आश्य लगता है कि यहां जो दंगाईयों की कहीं पिताई हुई पत्थरबाज की पिताई हुई उसलिए अकले से आदो जी को यहां कियो नहीं दिखाई दिया कि पुलिस वालों पर किस प्रकार से यहां दंगाई हमला क तो इनको महस्वूस हो रहा है और मेरे समझ में नहीं आ रहे हैं और अखले क्यों हो रहे है Fast então makes it odd को आज़ा दो कि जांच की प्रक्रिया जालिए जानच में जो भी दोसी आएगा के बोस्ति पाया जाएगा उसे कोई बचातीं अगरा करोगा है। कर देने के नौ बतारी और जो इसके लिए दोसी होंगे जो जांच करके उसमें सत्थ सामने हा रहे हैं उसके आधार सब्सक्राइब के दिन नमाज के बाद जो कुछ हुआ है उत्तर प्रदेश सांति पूर्ण से विकास के पत्पर आगे बढ़ रहा है जिल लोगों ने इसके पीछे साजित की है जिल लोगों ने द 이 लिख्ठी से तोसाहिद करने का कीजिवण ऑवर्ण करने का काम किया है पुलीस उनकी बहुत ब्रिस्त्रीत जात कर रही है थो जात दूर्थी पाए जाए जाएं शन्यारीकरक गारी और हमारे मुपंत्री जी ने कहा है कि जो निर्दोस होगा उसे छेड़ेंगे नहीं तो दोसी होगा उसे चोड़ेंगे नहीं इस खबर में फिलाल इतना है आप देखते हैं फस्ट्बाइड टीवी नमस्कार